हेलो फ्रेंड्स, आज को वर्कशॉप में हम इस लाइट के बारे में जानेंगे। आजकल आप देखते हो कि पुराना जो बाइक होता है उसका हेडलाइट कम लाइट करता है, जिसके कारण इस टाइप का लाइट लगा दिया जाता है जो कि वो अच्छे से लाइट करे और जो बाइक चला रहा है उसको कोई परेशानी नहीं हो रात को बाइक चलाने में। और यदि आप ध्यान से देखे होगे तो ये दोनों तरफ लगा दिया जाता है और ये बहुत ही अच्छा लाइट करता है। चलिए हम जानते हैं ये एक्चुअली में इतना अच्छा लाइट कैसे करता है और एक्चुअली में ये डीसी पे वर्क करता है। तो हम इसे ओपन करके देखेंगे इसके अंदर किस टाइप का एलईडी बल्ब लगा हुआ है या फिर इसके अंदर कोई और सर्किट लगा हुआ है। तो चलिए हम पहले इसे ओपन करते हैं और इसके अंदर के बारे में जानेंगे और ये कितना वोल्ट पर कैसे वर्क करता है, इसके सब सब चीज़ मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। इसके पीछे लिखा हुआ है ये कितने वोल्ट पर वर्क कर, करता है, चलिए मैं आपको इसे दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है D C nine volt to eighty five volt तक, यानी कि डीसी में ये नाइन नौ वोल्ट से लेके पचासी वोल्ट तक ये वर्क करता है और ये पंद्रह वाट का है। लेकिन ये नौ नौ वोल्ट से लेकर पचासी वोल्ट तक कैसे वर्क करेगा, चलिए हम इसे ओपन करके देखते हैं एक्चुअली में इसके अंदर क्या है और कैसे ये वर्क करता है। जो एलईडी बल्ब नाइन वोल्ट पे भी वर्क करेगा और एट्टी फाइव वोल्ट पे भी वर्क करेगा। आखिर मतलब कि इसके अंदर कोई सर्किट लगा हुआ है या फिर क्या है, चलिए मैं आपको इसे ओपन करके दिखाता हूँ। और इसके ऊपर जो लिखा हुआ है ओनली फिफ्टीन वाट लिखा हुआ है, फिफ्टीन वाट जो है वो वेरिएबल नहीं है, ओनली वोल्ट वेरिएबल है। इसे हम ओपन कर दिए और इसका ऊपर का जो ये लेंस है उसे हम निकाल देते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये टूटा हुआ है, ये मुझे रोड पर फेंका हुआ मिला, किसी का टूट गया होगा रास्ते में तो वो फेंक दिया है, तो उसे ही मैं इसे उठा के लाया। आज सुबह में मैं उसे उठा के लाया हूँ, आज हम इस पर वीडियो बना रहे हैं। आप देख सकते हो जब हम इस एलईडी बल्ब को हटा दिए हैं, इसके अंदर कुछ नहीं है, एक ही हीट सिंक है, इसे सिर्फ ठंडा करने के लिए इसके ऊपर पेस्ट लगा हुआ है दोनों के ऊपर, इसे ठंडा करने के लिए, और कुछ नहीं है इसके अंदर, जैसा कि आप देख सकते हो। और इसके ऊपर भी हीट सिंक के ऊपर पेस्ट लगा हुआ है। और इसके ऊपर आप देख सकते हो ये जो एलईडी का प्लेट है, इसके ऊपर आप देख सकते हो एलईडी लगा हुआ है, एक कैपेसिटर है, एक छोटा सा कैपेसिटर है हंड्रेड वोल्ट का। और इसके बगल में एक यहाँ कॉयल है और दो डायोड लगा हुआ है और यहाँ पर एक आईसी है और यहाँ पे दो रेसिस्टर लगा हुआ है। यही सारा सर्किट है और इसके अंदर तो कुछ नहीं है। लेकिन इसके कारण तो इसका जो लाइट है वो बहुत ही ज़्यादा ग्लो नहीं करना चाहिए, जितना ज़्यादा ये हैवी लाइट करता है। और इसका जो इनपुट वेरी इनपुट है वो भी वेरिएबल है, नौ वोल्ट से लेकर पचासी वोल्ट। तो ये जो है मेनली इस पर डिपेंड करता है ये इतना ज़्यादा लाइट क्यों कर रहा है। आप देख सकते हो हर एक एलईडी के ऊपर ये इस टाइप का लेंस बनाया हुआ है। पहले के लाइट में आप देखते होंगे, पहले के टॉर्च में तो इस लेंस बनाया हुआ रहता है, जिसके कारण ये जो लाइट है बहुत दूर तक जाता है। तो हर एक एलईडी के ऊपर इस टाइप का देख सकते हो ये हैवी लेंस बनाया हुआ है, ये मोटा लेंस बनाया हुआ है, जिसके कारण इसका जो लाइट है बहुत आगे तक जाता है। और हर एक एलईडी के प्रॉपर प्रॉपर अपना खुद का ये लेंस बनाया हुआ है। तो इसका जो छोटा, इसका जो वायर है वो छोटा है, चलिए इसे हम निकाल दिए और दूसरा वायर अच्छे से सोल्डिंग कर दिए, बढ़िया वायर कॉपर का। चलिए अब हम इसे पैक करते हैं और हम ये जानेंगे एक्चुअली में ये, ये जो है वायर, इसे तो हम लगा दिए, लेकिन अब हम ये जानेंगे ये नाइन वोल्ट से पचासी वोल्ट तक कैसे वर्क करता है।
लेकिन इसे बंद करने से पहले इसे हम साफ़ कर देंगे, क्योंकि इसमें थोड़ा सा धूल धूल और मिट्टी आ गया है। और इसे साफ़ करने के बाद इसके लेंस को भी साफ़ कर देंगे, क्योंकि जब आप इसे साफ़ करते हो तो ये और भी अच्छे से लाइट करेगा। यदि धूल रहेगा तो इसका लाइट थोड़ा सा कम हो जाता है। ये साफ़ हो चुका है, चलिए अब हम इसे लगा देते हैं। इसके सारा चीज़ को लगा देंगे और इसे हम जला के देखते हैं ये कितने कितने वोल्ट पे जलता है और ये कैसे वर्क करता है। इसका वायर जिस टाइप से लगा होता है उसी तरीक़ा से हम इसे लगा देंगे। ये जो वायर है इस टाइप से यहाँ पे फंसा हुआ है, इस टाइप से फंसा के इस इस तरीक़ा से इसे निकाला गया है कि यदि आप इसके वायर को पकड़ के झुलाओगे या फिर इसके वायर पर भी प्रेशर पड़ेगा तो ये वायर यहाँ से नहीं टूटेगा, इसीलिए इस, इस तरीक़ा से इसे फंसा के इस इसके वायर को निकाला गया है। इसके वायर को इसमें फंसा देंगे, फिर इसका जो लेंस है ऊपर से लगा देंगे। तो लेंस यदि आप कैसे भी रख दोगे तो इस पर नहीं लगेगा। प्रॉपर जिस टाइप का यहाँ पे बल्ब है इसका इस इसके ऊपर ही लेंस को आपको रखना है और ये इसमें फिक्स हो जाएगा। जब ये फिक्स हो जाएगा तो ये यहाँ से नहीं नहीं मूव करता है। आप देख सकते हो ये यहाँ पर फिक्स हो चुका है। अब हम इसके ऊपर का ढक्कन लगा देंगे और इसके सारे स्क्रू को भी टाइट कर देंगे। चलिए अब हम बैटरी लाते हैं और बैटरी पर इसे हम चला के देखेंगे, क्योंकि ये डीसी पे वर्क करता है और ये मेरा लिथियम आयन बैटरी है। सबसे पहले इसे हम इस पर चलाएंगे, फिर इस, इस दोनों को भी हम इस पर सीरीज करेंगे। मैं आपको इस पर फिर से दिखा देना चाहता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो डीसी लिखा हुआ है और डीसी के आगे लिखा हुआ है नाइन टू एटी फाइव वोल्ट, मतलब कि नौ वोल्ट से पचासी वोल्ट तक ये वर्क करेगा। और उसके जस्ट उसके जस्ट बगल में आप देख सकते हो ये पंद्रह वाट लिखा हुआ है। वोल्ट तो वेरिएबल है, मतलब कि नौ वोल्ट से लेके पचासी वोल्ट तक ये आराम से वर्क करेगा, लेकिन वाट वेरिएबल है, सॉरी वोल्ट वेरिएबल है। नौ वोल्ट से लेकर पचासी वोल्ट पर ये वर्क करेगा, लेकिन वाट पंद्रह ही वाट है। इसका मतलब है कि आप जो है इसका वोल्ट यदि ज़्यादा करते हो तो इसका एम्पियर को आपको बहुत ही कम करना पड़ेगा। यदि आप इसका एम्पियर नहीं कम करोगे और वोल्ट को ज़्यादा कर दोगे तो ये जो है एलईडी बल्ब फ्यूज हो जाएगा, आराम से ख़राब हो जाएगा। तो सबसे पहले हम इस बैटरी पर चलाते हैं। यहाँ पर ये दो दो बैटरी को पैरेलल करके सीरीज में किया गया है और एक बैटरी 3.7 वोल्ट का है। तो 3.7 और 3.7 इस दोनों को सीरीज करके 7.4 वोल्ट हुआ है। देख सकते हो इसमें जल तो रहा है लेकिन इतना ज़्यादा कम जल रहा है, इसमें आपको दिख भी नहीं रहा है, बहुत ही कम जल रहा है। तो चलिए अब हम इसमें एक और इसे सीरीज करते हैं। जब हम इसे सीरीज कर देंगे यहाँ पर तो 3.7, 3.7, 3.7 ये टोटल हो जाएगा आपको। जब हम इस दोनों बैटरी को सीरीज कर देंगे तो हम हमारा यहाँ पर हो जाएगा टोटल ग्यारह पॉइंट वन वोल्ट। अब हम इस पर जला के देखते हैं ये अच्छे से जल पाता है या फिर नहीं जल पाता है। तो पॉजिटिव को पॉजिटिव में लगा देंगे, पॉजिटिव को पॉजिटिव में और निगेटिव को निगेटिव में लगा देंगे। और इसे जलाने के बाद हम तीसरे बैटरी को भी हम सीरीज में लगा के देखेंगे। ये आप देख सकते हो ये जल रहा है अच्छे से और ये अच्छे से वर्क कर रहा है। जब इतना वोल्ट दे रहे हैं तो भी ये वर्क मतलब दस वोल्ट के आसपास है, क्योंकि ये बैटरी फुल्ली चार्ज नहीं होगा तो ये दस वोल्ट के आसपास है, तो ये अच्छे से वर्क कर रहा है। अब हम इस बैटरी को भी हम इसमें कनेक्ट करते हैं तो देखते हैं इसका लाइट ज़्यादा हो रहा है या फिर कम हो रहा है।
और अब ये हो जाएगा हमारा three point three point seven volt into four. और ये सारा बैटरी को जोड़ने के बाद हो गया फोर्टीन पॉइंट एट वोल्ट। चलिए इस पर हम जला के देखते हैं। देख सकते हो जब इस पर भी जलाते हैं तो इस पर भी ये बहुत ही अच्छा से लाइट कर रहा है। जितना पहले लाइट कर रहा था उतना ही लाइट कर रहा है, नहीं ज़्यादा हुआ नहीं कम हुआ। तो यहाँ पे इससे हमें ये सीखने को मिलता है कि इसका वाट वाट जो है वो फिक्स है और इसका इसका वोल्टेज को आप वेरी वेरी कर सकते हो। तो इसका मतलब यदि आप इसका वोल्टेज को ज़्यादा कर रहे हो तो इसका एम्पियर को आपको कम करना होगा। यदि आप इसके एम्पियर को कम नहीं करते हो इस आपका जो ये एलईडी बल्ब है वो फ्यूज हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। इस बात को ध्यान में रख के आपको ये एलईडी बल्ब जलाना है। और हेलो फ्रेंड्स, यदि आपको मेरे वीडियो से कुछ सीखने को मिलता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। धन्यवाद।